Hello friends, welcome to my YouTube channel Large Animal Vet. आज हम बात करेंगे बेरेनील RTU इंजेक्शन के बारे में। तो बेरेनील RTU इंजेक्शन हम सबको पता है। तो बेरेनील RTU इंजेक्शन को हम कौन से कौन से डिसीजेस में यूज़ कर सकते हैं, कौन सी दवाइयों के साथ यानी कि अदर इंजेक्शन के साथ यूज़ कर सकते हैं। और सबसे अहम मुद्दा जो है वो बहुत सारे जो प्रैक्टिशनर्स होते हैं तो उनके मन में ये सवाल होता है कि जब हम बेरेनील RTU लगाते हैं किसी भी प्रोटोजोअल डिसीज़ में, चाहे वो बबेसिया हो, सर्रा हो या थाइलेरियोसिस हो, तो जब हम बेरेनिल इंजेक्शन को लगाते हैं तो उसमें प्रोटोजोअल इन्फेक्शन में बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर पशु का होता है। तो ऐसी कंडीशन में हमें उस पशु को जो non steroid anti inflammatory drugs होते हैं, तो जैसे कि मेलोनेक्स है, पैरासीटामोल है, निमेसुलाइड है या फिर फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन है, तो इन इंजेक्शंस को हमें बेरेनिल के साथ लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। मतलब ये इंजेक्शन बाकी जो non steroid anti inflammatory drugs है ये लगाना सही है या गलत है, उसकी ज़रूरत है या नहीं है। तो ये सारे पॉइंट्स पर आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल से नए जुड़े हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ में बेल वाला आइकन दबाकर ऑल वाला ऑप्शन भी चुने ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। तो जैसे कि आप मेरे हाथ में ये बेरेनील RTU का इंजेक्शन देख रहे हैं, तो बेरेनील RTU के अंदर सबसे पहले हम बात करते हैं कि सॉल्ट कौन सा होता है। तो बेरेनिल ये जो सेवन परसेंट का इंजेक्शन आता है बेरेनील RTU, RTU का मतलब होता है रेडी टू यूज। तो इसके अंदर ईच एम एल में होता है डायमिनाजिन एसिट्यूरेट जो कि 70 एम जी पर एम एल उसका कॉन्सेंट्रेशन होता है। और इसके अंदर और जो एक सॉल्ट होता है वो होता है फिनाजोन जो 375 एम जी ईच एम एल उसका कंटेंट होता है। तो बेरेनील RTU इंजेक्शन हमें 20 एम एल, 30 एम एल और 90 एम एल के प्रेजेंटेशन में मार्केट में अवेलेबल होता है। तो ऐसे बहुत सारे इंजेक्शंस बहुत सारी कंपनियां बनाती है। तो हमें उसके अंदर जो सॉल्ट होना चाहिए वो होना चाहिए डायमिनेसिन एसिट्यूरेट। तो ये एक एंटी प्रोटोजोअल एजेंट है, मतलब कि जो प्रोटोजोअल डिसीज़ है तो उसके अगेंस्ट ये काम करता है। तो जैसे कि बबेसियोसिस है, ट्रिपैनोसोमियासिस है और थाइलेरियोसिस है। तो वैसे तो अगर हम ट्रिपैनोसोमियासिस के लिए अलग ड्रग हमें मार्केट में अलग प्रिपरेशन मिलता है, इसके अलावा जो थाइलेरियोसिस होता है तो थाइलेरियोसिस के लिए भी हमें अलग से इंजेक्शन मिलता है।
लेकिन अगर हम हमारे पास वो ड्रग्स अवेलेबल नहीं होता है तो हम बेरेनील RTU का यूज कर सकते हैं और अच्छा रिजल्ट भी पा सकते हैं। तो बेरेनील RTU को अगर हम इन तीनों डिसीज़ में ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन इंजेक्शन के साथ देते हैं तो ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन भी मार्केट में हमें दो प्रकार के मिलते हैं, एक लॉन्ग एक्टिंग होता है और एक शॉर्ट एक्टिंग होता है। तो लॉन्ग एक्टिंग जो होता है उसमें 200 mg पर ml उसका कॉन्सेंट्रेशन होता है और वो ओनली इंट्रामस्कुलर रूट से लगाया जाता है। तो जो दूसरा शॉर्ट एक्टिंग प्रिपरेशन हमें ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन का मिलता है जिसके अंदर 50 mg पर ml concentration होता है, तो उसको हमें यूज़ करना है जिसके अंदर 50 mg पर ml concentration होता है, तो उसको IV रूट से हम बेरेनिल के साथ दे सकते हैं। तो कंडीशन के अनुसार हम 10 mg या 20 mg पर kg body weight के हिसाब से उसको इंट्रावेनसली लगा सकते हैं। तो हमें बबेसिया में, ट्रिपैनोसोमियासिस में और थाइलेरियोसिस में हमें अच्छे रिजल्ट इसके कॉम्बिनेशन के देखने को मिलते हैं। तो ये तो क्लियर हुआ कि जो बेरेनील RTU इंजेक्शन है वो एक एंटीप्रोटोजोल एजेंट है और हमें उसको अगर ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन के साथ यूज़ कर सकते हैं, IV के रूप में ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन देते हैं, तो हमें वहाँ पर उसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। तो अगर हम इसके डोज की बात करें तो उसका जो डोज होता है बेरेनील RTU का, तो वो 5 ml पर 100 kg body weight के हिसाब से हमें उसको स्ट्रिक्टली इंट्रामस्कुलर यानी कि डीप इंट्रामस्कुलर लगाना होता है, तो हमें अच्छे रिजल्ट्स इसके देखने को मिलते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि जब प्रोटोजोअल इन्फेक्शन पशुओं में होता है तो वहाँ पर उसका जो बॉडी टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है। 106 फ़ारेनहाइट से लेकर 107 फ़ारेनहाइट तक हमें उसमें टेम्परेचर देखने को मिलता है। तो बहुत सारे जो प्रैक्टिशनर्स होते हैं तो उनके मन में ये सवाल आता है कि बेरेनील RTU तो हमने लगा दिया है, लेकिन जो टेम्परेचर है वो इतना ज़्यादा है, यानी कि एक 106 टू 107 फ़ारेनहाइट है, तो इसमें हमें अलग से जो नसाइड्स होते हैं, मतलब कि जो non steroid anti inflammatory drugs होते हैं, तो उनको लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। तो बिल्कुल भी उसको लगाने की हमें अलग से ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसके अंदर जो फिनाजोन होता है तो वो एज ए एंटीपायरेटिक, एनाल्जेसिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी का काम करता है। तो इसी वजह से हमें उसमें अलग से जो फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन है या मेलोनेक्स है या पैरासीटामॉल है या निमेसुलाइड है, तो इसको लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसके अंदर का जो फिनाजोन होता है वो तीनों भी काम करता है।
एज ए एंटी इन्फ्लेमेटरी भी काम करता है, एज एंटीपायरेटिक भी काम करता है और एज ए एनाल्जेसिक भी काम करता है। तो इसीलिए हमें उस अलग से उसमें नसाइड्स यानी कि जो non steroid anti inflammatory drugs होते हैं वो लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। तो अब हम बात करते हैं इस बेरेनिल इंजेक्शन के विड्रॉल पीरियड की। तो इसका जो विड्रॉल पीरियड होता है, तो अगर हम इसके मीट विड्रॉल पीरियड की बात करें तो इसका मीट विड्रॉल पीरियड 20 डेज़ का होता है। तो इसका मतलब ये है कि अगर किसी जानवर को स्लॉटर किया जाता है, अगर कोई बकरा है उसमें हमने जो बेरेनिल इंजेक्शन लगाया है तो उसका मांस जो है तो वो हम 20 दिनों तक यूज़ नहीं कर सकते, यानी कि उस बकरे को 20 दिन तक हम स्लॉटर नहीं कर सकते हैं। 21वें दिन के बाद हम उसको स्लॉटर करके उसका मीट यूज़ में ले सकते हैं। अगर हम मिल्क विड्रॉल पीरियड की बात करें, अगर हमने किसी गाय भैंस में लगा दिया है या चाहे वो बकरी हो, तो उसका जो दूध है वो हम तीन दिन तक यूज़ नहीं कर सकते। मतलब कि जो आखिरी शॉट हम बेरेनिल का लगाते हैं तो उसके तीन दिन तक हम उसका मिल्क यूज़ नहीं कर सकते और ट्वेंटी डेज़ तक हम उसका मीट यूज़ नहीं कर सकते। तो इस बात को भी हमें ध्यान में रखना है। तो बेरेनिल RTU इंजेक्शन को हम एज ए प्रोफाइलैक्टिक भी यूज़ कर सकते हैं और एज ए ट्रीटमेंट के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। और जब हम किसी एनिमल में इसको लगाते हैं, जैसे कि लार्ज एनिमल है, किसी गाय में या बैल में या भैंस में ट्रिप्स हुआ है या बबेसियासिस हुआ है या थाइलेरियासिस हुआ है, तो वहाँ पर इसका हम जो टोटल डोज है वो 56 ml से एक्सीड नहीं होना चाहिए, यानी 56 ml से ज़्यादा हम किसी भी पशु में इसका डोज ज़्यादा नहीं लगा सकते हैं। तो 56 ml ये फाइनल डोज है, मतलब इससे ज़्यादा हम किसी भी सूरत में इस बेरेनिल RTU इंजेक्शन को नहीं लगा सकते, चाहे उसमें हमें रिजल्ट मिले या ना मिले। तो ये हो गई कंप्लीट जानकारी बेरेनिल इंजेक्शन के बारे में। और बेरेनिल इंजेक्शन के साथ हमें जो नॉन स्टेरॉयड इंजेक्शन लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, ये भी डाउट आपका इस वीडियो से क्लियर हो गया होगा, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। और मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।